आपने देखा होगा कि बच्चे लोग परीक्षा से बड़ा भयभीत होते हैं, परीक्षा से बहुत डरते हैं और जब परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते, कम नंबर आ जाते हैं या फेल हो जाते हैं, तो कुछ बच्चे सुसाइड भी कर लेते हैं, आत्महत्या भी कर लेते हैं, ये जाने बिना कि उनके अंदर कोई दूसरी प्रतिभाएं मौजूद हैं, उनके अंदर कोई दूसरे गुण विद्यमान हैं जो शायद उस बच्चे के अंदर नहीं है जो टॉप हुआ है। तो कभी भी जब भी अपना मूल्यांकन करें तो एक गुण के आधार पर ना करें। आपको अगर इंग्लिश में कम मार्क्स आते हैं, आपको मैथ्स में कम मार्क्स आते हैं या हिंदी में कम मार्क्स आते हैं और किसी बच्चे के ज़्यादा मार्क्स आते हैं और उसने टॉप कर लिया और आपके मार्क्स कम आते हैं या आप फेल हो जाते हैं, तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप में कोई दूसरा गुण नहीं है उस बच्चे से ज़्यादा। मैंने अक्सर देखा है कि जो इंटेलिजेंट बच्चा है वो पेड़ पर चढ़ने में ठीक नहीं था। वो इंटेलिजेंट बच्चा था जो 90% आया था, उसको तैरना नहीं आता था। एक जो 90% का जो बच्चा था उसे अच्छा क्रिकेट खेलना नहीं आता था, फुटबॉल खेलना नहीं आता था उसे, और दूसरा खेतीबाड़ी का काम नहीं आता था। परंतु जो एक बच्चा था जो 40-45% था या जो बच्चा फेल हो गया, जब उसे क्रिकेट के मैदान पर उतारा गया तो उसने चौके छक्के की बरसात कर दी। उस बच्चे को जब नदी में देखा तो वो तैर रहा था पानी में। उस बच्चे को जब देखा तो वो पेड़ पर चढ़ के आम तोड़ रहा था। उस बच्चे को जब देखा तो वह बच्चा बहुत शानदार पेंटिंग भी कर लेता है। उस बच्चे को देखा, वह बच्चा सामाजिक कार्यों में सबसे आगे रहता है, चाहे दुर्गा जी का विसर्जन हो, चाहे गणेश जी का विसर्जन हो, चाहे कोई और सामाजिक कार्य हो, किसी का शादी विवाह हो, वह बच्चा सबसे आगे रहता है। तो कभी भी किसी बच्चे को देखकर यह अंदाजा नहीं लगा सकते कि इंटेलिजेंट बच्चा ज़्यादा काबिल है और जो कमज़ोर बच्चा है वो ज़्यादा काबिल नहीं है, क्योंकि किसी के लिए एक परीक्षा नहीं बनाई गई। एक उदाहरण बताता हूँ एक छोटी सी कहानी से कि एक बार ईसाई और हिंदू दोनों में शर्त लगी कि किसके भगवान ज़्यादा शक्तिशाली हैं। तो ईसाइयों ने कहा कि देखो भाई, हमारे भगवान पानी में तैरते हैं, और उन्होंने क्या किया कि जो भगवान हैं उनको पानी पर रखा तो सच में उनके भगवान तैर गए, ठीक है। और उसके बाद उन्होंने एक हिंदू भगवान की मूर्ति रखी और जो मूर्ति है वो पानी में डूब गई। लेकिन वहां पे एक चालाक आदमी खड़ा था, उन्होंने कहा नहीं, एक परीक्षा से यह निर्धारित नहीं कर सकते कि कौन का भगवान शक्तिशाली है और कौन का भगवान शक्तिशाली नहीं है, हम दूसरी परीक्षा का आयोजन करेंगे। उन्होंने कहा हम अग्नि परीक्षा करेंगे, और उन्होंने वैसा किया, आग जलाई। सबसे पहले क्रिश्चियन के भगवान रखे तो वो आग में जल गए, हिंदू के भगवान रखे वो आग में नहीं जले। अब यहाँ पे पूरा स्पष्ट हो गया कि जो मूर्ति पानी में डूब गई थी वो लोहे की थी और जो मूर्ति पानी पर तैर गई थी वो लकड़ी की थी, पर उनको ऐसा बनाया गया था बिल्कुल समान, जिससे कोई डिफ्रेंशिएट ना कर पाए कि इन मूर्तियों में कोई अंतर है। तो कुल मिला के ये छोटी सी कहानी समझाने का ये उद्देश्य था कि हर बच्चे के लिए एक परीक्षा नहीं बनी, हर बच्चे के लिए अलग परीक्षा है, हर बच्चे में अलग प्रतिभा है, हर बच्चे में अलग विशेषताएं हैं। तो जब कभी भी आपको जीवन में कभी डिप्रेशन हो, अपनी विशेषताओं का अवलोकन कीजिए, अपनी क्वालिटीज का ऑब्जर्वेशन कीजिए कि how many qualities you have, how you are different from others.
सिर्फ एक गुण के कारण अपने आप को हीन महसूस मत कीजिए कि फला बच्चा 90% आता है और आप 45% आते हैं तो आप दुनिया के सबसे खराब आदमी हैं और वो दुनिया का सबसे अच्छा आदमी है। अपने पॉजिटिव गुणों को तो देखिए कि हो सकता है आप में कुछ ऐसी बातें हों जो शायद उस बच्चे में ना हो। हो सकता है आप बहुत अच्छे सामाजिक व्यक्ति हैं, आपका व्यवहार बहुत शानदार है, आपके अंदर पेशेंस है, आपके अंदर हार्डवर्किंग कैपेसिटी है, आपके अंदर एक सबको सम्मान करने का भाव है, ये क्या कम है? और आपने, और मैं ये बात कहता हूँ कि people are selected for their quality but they are rejected for their behaviour. लोगों को उनके गुणों के कारण सेलेक्ट किया जाता है, उनकी क्वालिटी के कारण सेलेक्ट किया जाता है, परंतु उनके व्यवहार के कारण रिजेक्ट कर दिया जाता है। इससे क्या निष्कर्ष निकलता है कि यहाँ पर भी क्वालिटी दो नंबर पे आती है, पहले नंबर पर आपका अच्छा व्यवहार ही आता है। सिलेक्शन होने के बाद भी कोई गारंटी नहीं है कि आप किसी सिस्टम में फिट हो पाएंगे। तो बस यही मेरा कहना था आपसे कि whenever you have the single drawback in life, don't worry about that, observe या remind your other qualities, mention your other qualities, think about your other qualities.